मुंबई का वड़ा पाव अगर बात हो मुंबई की तो सबसे पहले वड़ा पाव का नाम दिमाग में आता है इसे बर्गर का देशी अंदाज भी कहा जा सकता है बेहद कम रुपिय में मिलने वाले वड़ा पाव को हर कोई खाना पसंद करता है इसके साथ तली हुई हरी मिर्च भी खाने में काफी स्वादिश्ट लगती है दिल्ली के छोले भटूरे वैसे तो छोले भटूरे पंजाब की फेमस डिश है लेकिन दिल्ली के छोले भटूरे को काफी पसंद किया जाता है विराट कोहली तक दिल्ली के छोले भटूरे खाना काफी पसंद करते हैं जैपुर की कचोरी अगर आप कचोरी खाने के शौकीन है तो जैपुर जाकर मावा, प्याज और दाल की कचोरी ट्राई कर सकते हैं इसका स्वाद आपको काफी अच्छा लगेगा आगरा की बेड़ई, आगरा में रहने वालों के दिन की शुरुआत बेड़ई और गर्मा गरम जलेबी से होती है बेड़ई की दुकानों के सामने नाश्ता करने वालों की भीड जुट जाती है आगरा आएं तो इसे अपने नाश्ते में जरूर शामिल करें कोलकाता का काठी रोल, काठी रोल खाने के शौकीन लोगों के लिए कोलकाता सबसे बेस्ट शहर है यहां का काठी रोल काफी फेमस है लखनव के टुंडे कवाब, टुंडे कबाब, भारत के उत्तर प्रदेश राज्ज लखनव का सबसे स्वादिष्ट व्यंजन है ज़़ाद लोगों के मुह में पानी लाने पर मजबूर कर देता है टुंडे कबाब लखनव का सबसे प्रसिद्ध और पसंदिता व्यंजन है पटना का लिट्टी चोखाना में अगर आपको लिट्टी चोखा खाने का मौका मिले तो जरूर खाएं यह ग्रामीनों का भोजन रहा है जो आज देश के कोने कोने में प्रचलित हो चुका है पोशन से भरपूर इस देशी स्नैक्स को आलू, बैंगन और टमाटर के चोखे के साथ खाया जाता है चैननाई की इडली सांभर, इडली सांभर सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली साउथ इंडियन डिश है जो खाने में हलकी और स्वादिश्ट होती है इसे आमतोर पर नाश्ते में और मूंगफली या नारियल की चटनी के साथ परोसा जाता है इंडौर का पोहा, वसे तो पूरे मध्यप्रदेश में ही पोहा अच्छा मिलता है पर इंडौर के पोहा की बात ही अलग है गुजरात की दाबेली, अगर बात करें इसके इतिहास की तो सबसे पहले दाबेली गुजरात में बनाई गई थी इस व्यंजन को परोसने से पहले बन को कुचल दिया जाता है इसलिए इसे दाबेली कहा जाता है जिसका गुजराती में अर्थ होता है, दबाया हुआ करनाटक की अक्की रोटी अक्की रोटी भारत के राज्य करनाटक का पसंदिदा भोजन है जो यहां के स्थानिय लोगों द्वारा नाश्ते ने लिया जाता है बतादें की अक्की रोटी को राइस ब्रेड के नाम से भी जाना जाता है करनाटक राज्य में अक्की रोटी कई कार्यालेयों और कालेजों के बाहर बहुत बिकता है बनारस की टमाटर चाट टमाटर की चाट बनारस की कई मशूर चीजों में से एक है इसका स्वाद भी एकदम लाजवाब होता है इसका खटा मीठा सा स्वाद आपकी जबान से हटेगा नहीं बनारस जाए तो इससे जरूर खाए दिल्ली के मोमोस जब भी आप दिल्ली की यातरा करने के लिए जाते हैं तो आपको यहां ऐसी कोई सडी ड्यक नहीं मिलेगी जहां पर मोमोज का स्टॉल न हो भारत में दिल्ली मोमोज के लिए सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है मोमोज एक तिबबती डिश है जिसे पूरे उत्तर भारत में काफी पसंद किया जाता है